Hello everyone, welcome to our channel Shweta Study Point. Friends, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा topic है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। आज के हमारे इस वीडियो में हम समाजशास्त्र के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के विषय में जानेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो में बताए गए क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो आप सभी वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स, इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स, चलिए ज़्यादा देर न करते हुए बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं समाजशास्त्र के उन बहुविकल्पीय प्रश्नों के विषय में। हमारा पहला प्रश्न यह है कि प्रौद्योगिकी परिवर्तन के अनुसार मानव जीवन तथा सांस्कृतिक ढांचे में परिवर्तन होता है, यह कथन किसका है? तो इसका सही उत्तर होगा वेबलेन। कहने का मतलब यह है कि प्रौद्योगिकी परिवर्तन के अनुसार मानव जीवन तथा सांस्कृतिक ढांचे में परिवर्तन होता है, यह कथन वेबलेन का है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि किस विचारक ने संस्कृति को तीन भागों में विभाजित करके सामाजिक परिवर्तन में इनकी भूमिका को स्पष्ट किया है? तो इसका सही उत्तर होगा सोरोकिन। कहने का मतलब यह है कि सोरोकिन ने ही संस्कृति को तीन भागों में विभाजित करके सामाजिक परिवर्तन में इनकी भूमिका को स्पष्ट किया है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि सामाजिक संगठन सामान्य इकरारनामा है, यह कथन किसका है? तो इसका सही उत्तर होगा कॉम्टे का। कहने का मतलब यह है कि सामाजिक संगठन सामान्य इकरारनामा है, यह कथन कॉम्टे ने कहा है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि सोशल चेंज नामक पुस्तक किसकी कृति है? तो इसका उत्तर होगा ऑगबर्न की। कहने का मतलब यह है कि सोशल चेंज नामक पुस्तक ऑगबर्न ने लिखी है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि उद्विकास प्रगति एवं सामाजिक परिवर्तनों में भेद सर्वप्रथम किस विद्वान ने किया? तो इसका सही उत्तर होगा ऑगबर्न ने। कहने का मतलब यह है कि उद्विकास प्रगति एवं सामाजिक परिवर्तनों में भेद सबसे पहले ऑगबर्न ने किया है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि Hindu society at cross road पुस्तक के लेखक हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका उत्तर होगा श्री के एस पणिक्कर। कहने का मतलब यह है कि Hindu society at cross road पुस्तक के लेखक श्री के एस पणिक्कर हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि अभौतिक संस्कृति के कारण सामाजिक परिवर्तन होता है, यह कथन किसका है? तो इसका सही उत्तर होगा सोरोकिन का। कहने का मतलब यह है कि अभौतिक संस्कृति के कारण सामाजिक परिवर्तन होता है, यह कथन सोरोकिन का है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि सांस्कृतिक परिवर्तन में किसने अनुकूलनात्मक संस्कृति का प्रयोग किया है? तो इसका सही उत्तर होगा सोरोकिन ने। कहने का मतलब यह है कि सांस्कृतिक परिवर्तन में सोरोकिन ने अनुकूलनात्मक संस्कृति का प्रयोग किया है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि सामाजिक परिवर्तन का उतार और चढ़ाव के रूप में विश्लेषण करते हुए सीमाओं के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया है? तो इसका सही उत्तर होगा पी सोरोकिन ने। कहने का मतलब यह है कि सामाजिक परिवर्तन का उतार और चढ़ाव के रूप में विश्लेषण करते हुए सीमाओं के सिद्धांत को पी सोरोकिन ने प्रतिपादित किया है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि rural development putting the last first नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही उत्तर होगा रॉबर्ट चैम्बर्स। कहने का मतलब यह है कि rural development putting the last first नामक पुस्तक के लेखक रॉबर्ट चैम्बर्स हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि कल्चरल एंड सोसाइटी नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही उत्तर होगा मेरिल एवं एल्ड्रिज। कहने का मतलब यह है कि कल्चरल एवं सोसाइटी नामक पुस्तक के लेखक मेरिल एवं एल्ड्रिज हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि सोरोकिन तथा मैकाइवर ने सामाजिक परिवर्तन की कितनी प्रक्रियाओं की चर्चा की है? तो इसका सही उत्तर होगा पाँच। कहने का मतलब यह है कि सोरोकिन तथा मैकाइवर ने सामाजिक परिवर्तन की पाँच प्रक्रियाओं की चर्चा की है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि पूंजीपति वर्ग सदैव भौतिक परिवर्तनों का विरोध करता है, यह कथन किसका है? तो इसका सही उत्तर होगा वेबलिन। कहने का मतलब यह है कि पूंजीपति वर्ग सदैव भौतिक परिवर्तनों का विरोध करता है, यह कथन वेबलिन ने कहा है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भारत में सामाजिक परिवर्तन को विश्लेषित करने के लिए वैविध्य परंपरा की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका सही उत्तर होगा एस सी दुबे ने। कहने का मतलब यह है कि भारत में सामाजिक परिवर्तन को विश्लेषित करने के लिए वैविध्य परंपरा की अवधारणा का प्रतिपादन एस सी दुबे ने किया है। फ्रेंड्स, ये थी जानकारी समाजशास्त्र के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के विषय में।
आपको हमारे द्वारा दी हुई ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी हुई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरे द्वारा दी हुई ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके।